राज्यपाल राजेंद्र आर्लेकर ने आरक्षण संशोधन बिल 2023 को मंजूरी दे दी है। बिहार में पैंसठ प्रतिशत आरक्षण का रास्ता साफ हो गया है। एससी, एसटी, ओबीसी और ईबीसी के लिए आरक्षण का दायरा बढ़ा। इस संदर्भ में बिहार का सामान्य प्रशासन विभाग की ओर से गजट प्रकाशन करेगा, उसके बाद यह लागू हो जाएगा। बिहार विधानमंडल के शीतकालीन सत्र में विधानसभा और विधान परिषद में सर्वसम्मति से बिल पारित हुआ था। आरक्षण का दायरा 50 से पैंसठ प्रतिशत करने का प्रस्ताव था। ईडब्ल्यूएस के 10 फीसदी जोड़कर यह पिचहत्तर प्रतिशत हो जाएगा। आपको बता दें कि अनुसूचित जाति को 20 प्रतिशत, अनुसूचित जनजाति को 2 प्रतिशत, अति पिछड़ा जाति को 25 प्रतिशत और पिछड़ा वर्ग को 18 प्रतिशत आरक्षण मिल सकेगा। वहीं आर्थिक रूप से कमजोर सामान्य वर्ग वाले लोगों को पहले की तरह 10 प्रतिशत आरक्षण का प्रावधान लागू रहेगा। बता दें कि बिहार में जातीय गणना के सामाजिक आर्थिक रिपोर्ट जारी होने के बाद सीएम नीतीश ने आरक्षण का दायरा पिचहत्तर प्रतिशत करने का प्रस्ताव दिया था। आरक्षण का दायरा बढ़ाने के प्रस्ताव को बिहार कैबिनेट ने मंजूरी दे दी थी। विधानसभा में बिल को दो हिस्सों में पेश किया गया था।